Hello friends, welcome to my official YouTube channel study material A to Z. दोस्तों, आपके जो रिजल्ट आने चाहिए थे वो रिजल्ट नहीं आ रहे हैं और जिनके रिजल्ट आने नहीं चाहिए थे उनके रिजल्ट सबसे पहले डिक्लेयर किए जा रहे हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपका यहाँ पे रिजल्ट लिस्ट जो डिक्लेयर की गई है उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो जिनके पेंडिंग रिजल्ट बाकी हैं उनके बारे में भी साथ साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो जो भी कैंडिडेट्स नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि जब भी कोई रिजल्ट आएगा वो सबसे पहले चैनल पे अपलोड किया जाएगा। अगर आप टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा। दोस्तों, यहाँ पे दिल्ली का जो रिजल्ट था वो डिक्लेयर कर दिया है, काफ़ी सारी कैंडिडेट को पता ही नहीं है। तो क्योंकि दोस्तों इसका जो वीडियो था वो सबसे पहले हमारे ही चैनल पे आया था, तो आपको दोस्तों यहाँ पे पता होना चाहिए। आप टेलीग्राम पे जुड़े रहेंगे तो आपको पता रहेगा। और जो कैंडिडेट यहाँ पे कुछ कैंडिडेट्स हैं जो कि यहाँ पे देवली सेंटर को लेकर भी कंफ्यूज थे कि सर रिजल्ट आए हैं या नहीं आए हैं, तो नासिक के जो फाइनल रिजल्ट है वो भी डिक्लेयर कर दिए हैं। तो आप दोस्तों ऐसे स्क्रॉल करते करते आप जो सभी रिजल्ट जो कि चेक कर सकते हैं। यहाँ पे लगभग आप दिसंबर के या फिर थर्टी डेज के जो रिजल्ट चेक कर लीजिए, क्योंकि जब Instagram पे आप कमेंट करते हो कि सर इस स्टेशन का रिजल्ट हम सुन रहे हैं आ गया है, अगर आया है तो दोस्तों हमारे टेलीग्राम पे आपको ज़रूर मिलेगा। अगर नहीं भी आया है तो अगर आपको कहीं से भी मिलता है तो हमें अपडेट आप कर दीजिएगा। लेकिन जितने भी रिजल्ट हैं अभी तक आए हैं वो सारे के सारे टेलीग्राम पे आपको मिल जाएंगे। आप बस स्क्रॉल ऐसे करते रहना, बस यही है। और दोस्तों जितने भी नए रिजल्ट आएंगे वो सबसे पहले आपको चैनल पे मिल जाएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। चलिए मैं आपको जो रिजल्ट आए हैं उसके बारे में थोड़ा सा दिखा देता हूँ, फिर जो यहाँ पे आपके गाजियाबाद का रिजल्ट और आपके यहाँ पे अदर जो रिजल्ट बच रहे हैं उनके बारे में भी थोड़ा थोड़ा डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि आपको भी एक संतुष्टि मिलती है कि जब भी हम डिस्कस करते हैं और आपके जो है वो कुछ अपडेट भी निकल के आती है। सो गाइज आप देख सकते हैं ये जो कि रिजल्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं sibling MTS trade short listed candidate practical skill test 16 नवंबर 2021। तो ये गाइज आप देख सकते हैं जो कि ये आपका रिजल्ट लिस्ट आपको मैंने नहीं डाली थी, तो ये फरीदाबाद का रिजल्ट है जो कि आप देख सकते हैं, जो कि यहाँ पे आपका ये जो क्या एग्ज़ाम हुआ है या आपका स्किल टेस्ट हुआ है, ये चीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपका यहाँ पे स्किल टेस्ट हो चुका है इन कैंडिडेट्स का। तो अब दोस्तों यहाँ पे ये जो रिजल्ट लिस्ट है आपको स्किल के रिगार्डिंग भी बता दिया, आपकी जो ज्वाइनिंग हुई थी उसके बारे में भी बता दिया, डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग बता दिया। अब जो आपका गाजियाबाद का रिजल्ट बचे हुए हैं, गाजियाबाद का रिजल्ट है, तो गाजियाबाद के बारे में हालांकि आप सभी कैंडिडेट कमेंट भी करते हो, बार बार बताते भी हैं और बहुत सारे कैंडिडेट बोल रहे हैं कि सर गाजियाबाद में घपलाबाजी हो सकती है, यानी आपका फ्रॉड हो सकता है, तो आप पूरा जो पैनी नज़र रखिएगा। तो हाँ भाई बिल्कुल आप भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा हमारा पूरा यहाँ पे कि कोई अगर अपडेट ऐसी मिलती है, क्योंकि मिलेगी तो आपके थ्रू ही जानकारी। तो यहाँ पे दोस्तों आपके क्योंकि फ़ोन कॉल से तो हमें कोई भी ऐसी अपडेट नहीं मिलने वाली है। तो आप जो जितने भी कैंडिडेट्स हैं आपको किसी भी स्टेशन की जानकारी मिलती है तो देखिए, एक तो हलवारा जो Airforce स्टेशन है, जालंधर है, अवधि का फाइनल रिजल्ट, अवधि का फाइनल रिजल्ट बार बार और अमला का फाइनल रिजल्ट, ये बच्चे बिल्कुल भी टेंशन ना ले। यहाँ पे अगर आपकी फाइनल लिस्ट दोस्तों आएगी, ज़रूर आएगी, फाइनल लिस्ट आएगी, इसमें ज़रूर आएगी, क्योंकि अमला ने जो है रिजल्ट आपके जारी किए थे और आएगी। जालंधर की भी फाइनल रिजल्ट आपकी यहाँ पे आनी है, ज़रूर आएगी। और दोस्तों दिल्ली पालम का एडमिट कार्ड जो कि आ चुका है और जो है फाइनल में दोस्तों आपके जो है आपके फाइनल रिजल्ट का भी वेट कर रहे थे, कई कैंडिडेट है जिनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग भी बात कर रहे थे। तो गाइज यहाँ पे आपके एडमिट कार्ड आ चुका है दिल्ली स्किल का, तो आप जो थोड़ी सी इस चीज़ को भी ध्यान में रखिएगा, क्योंकि कई बार क्या है एडमिट कार्ड आ रहे हैं, तो ये चीज़ भी आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। और दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात कर लेते हैं तो काफ़ी सारे स्टेशन जो है यहाँ पे एक तो अवधि का रिजल्ट भी बाकी बता रहे हैं और एक अमला का रिजल्ट बाकी बता रहे हैं। तो अमला वाला कैंडिडेट को घबराने की आवश्यकता नहीं है, रिजल्ट लिस्ट लगेगी, आपको बता भी दिया जाएगा। और अगर आप कॉल पे पूछोगे तो भी कुछ ना कुछ आपको रिस्पॉन्स अच्छा मिल सकता है। जैसे गाजियाबाद स्टेशन दे रहा है उस प्रकार से नहीं देंगे आपको, क्योंकि भाई कुछ Airforce स्टेशन ऐसे हैं ना जो कि बता रहे हैं। एक बार मैं आपको एक रिकॉर्डिंग सुनाता हूँ। सो ये गाइज आपका जो कि थ्री बी आर डी चंडीगढ़ को जो कि रिजल्ट को लेकर अपडेट बता रहे हैं, लेकिन जिस प्रकार से इन्होंने जो आपकी टून को रखा है कि आपके नेक्स्ट वीक तक आ जाएगा, उससे जो मुझे नहीं लग रहा, क्योंकि इन्होंने जो जिस प्रकार से आपका अपडेट दिया है, देखिए आप सुन लीजिए।
Welcome to Indian Airforce. Kindly wait while we transfer your call to the operator for assistance.
Sir सत्रह अगस्त को हाउस कीपिंग का पेपर हुआ था सर उसका फाइनल रिजल्ट कब तक आएगा सर?
कहाँ कॉल किया है आपने?
सर
From civil admin. Hello.
जय हिंद मैम।
हाँ जी बोलिए।
मैम ये सत्रह अगस्त को हाउस हाउस कीपिंग का पेपर हुआ था मैम इसका फाइनल रिजल्ट कब तक आएगा?
किसका?
ये हाउस कीपिंग का पेपर हुआ था मैम सत्रह अगस्त को।
सत्रह अगस्त को?
हाँ।
पता नहीं अभी आ जाएगा अगले हफ्ते तक।
कोई मतलब कंफर्म है मैम हाँ, कब तक आएगा ये बताओ।
हाँ जी हाँ जी आ जाएगा।
कब अगले हफ्ते तक?
हाँ देख लीजिए। हाँ जी हाँ जी।
सो गाइज आपने देखा कि आपके जो कि क्या बोला है इन्होंने, तो इससे जो यहाँ पे कुछ चीज़ें क्लियर यहाँ पे नहीं हो पा रही है कि जिस प्रकार से इन्होंने आपके सेकंड वीक को बोला गया है, बट इस प्रकार से यहाँ पे जो चीज़ें जो, क्योंकि जिस प्रकार से इन्होंने जो वे था कि आपका फर्स्ट वीक के या सेकंड वीक में आपका जो आ जाएगा, तो इन्होंने नेक्स्ट वीक बोला है, तो वेट कर लीजिए। जो भी थ्री बी आर डी के कैंडिडेट हैं तो आपको इस प्रकार से दोस्तों लगातार अपडेट करते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और Instagram पे फॉलो कर लीजिए अगर आप मेरे से बातचीत करना चाहते हैं और आपके पास कोई भी अपडेट होता है तो आप मुझे यहाँ पे दोस्तों व्हाट्सअप कर सकते हैं। जिस प्रकार से कैंडिडेट जो और गाज़ियाबाद की किसी के पास जो दोस्तों कोई कॉलिंग हो जिसमें आपके कुछ अपडेट हो तो आप मुझे यहाँ पे सेंड कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।